हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं आपका educator Kamlaksh Jha. Second of December 2020 का Current Affairs का ये lecture आप लोग देख रहे हैं। ये lecture स्पेशली उन स्टूडेंट्स के लिए मैंडेटरी है जो स्टेट civil services की तैयारी कर रहे हैं या एसएससी या बैंक या रेलवेज एग्जामिनेशन की या किसी भी सरकारी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो आपके लिए मैंडेटरी है इस पूरे lecture को End तक देखना। अगर आप रेगुलरली ये वाले लेक्चर्स को देखते हैं तो आप कोई भी एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं, यानी कि किसी भी एग्जाम के अंदर आपको Current Affairs के लिए अलग से पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, सबकी सब चीजें यहां पर आपको प्रोवाइड की जा रही हैं। तो चलो अब आपका समय ना वेस्ट करते हुए फटाक से lecture को शुरू कर लेते हैं। World Malaria Report 2020 की बात हो रही है। डायरेक्टली आपसे सबसे पहली चीज तो ये पूछी जा सकती है कि ये किसके द्वारा रिलीज की जाती है, तो आपको याद रखना है world health organisation WHO release करती है World Malaria Report. और World Malaria Report में यह चीज पाया गया कि इंडिया के अंदर भारी गिरावट मलेरिया के केसेस में देखने को मिली, राइट। यानी कि ऑल ओवर the world जितनी कंट्रीज में मलेरिया के केसेस होते हैं तो सबसे ज्यादा जो गिरावट हुई है वो इंडिया में हुई है। और साउथ ईस्ट एशिया क्षेत्र पर सबसे ज्यादा भारी मात्रा में गिरावट मलेरिया के केसेस में इंडिया के अंदर रिकॉर्ड की गई है। जो रिडक्शन हुआ है वो 20 मिलियन केसेस दो, सन 2000 में हुआ करते थे और 2019 में अब मात्र बच गए हैं लगभग 5.6 मिलियन केसेस मलेरिया के। तो इतना ह्यूज रिडक्शन जो है वो मलेरिया के केसेस में हुआ है। और all over the world total 11 countries है जहां पर भारी मात्रा में मलेरिया डिजीज हम लोग को देखने को मिलती है, मलेरिया बीमारी देखने को मिलती है, उनमें से एक इंडिया भी है। तो ये वाली चीज भी आप लोग को थोड़ी सी पता होनी चाहिए, बेसिक सा फैक्ट। अब गाइस बात हो रही है Wolf Brigade 44 के बारे में। तो देखिए डायरेक्टली ये क्वेश्चन बनेगा, Wolf Brigade 44 क्या है, तो आपको पता होना चाहिए कि ये एक ऑर्गेनाइजेशन है। कहां का ये ऑर्गेनाइजेशन है, तो जर्मनी आपको याद रखना है। और अभी रिसेंटली जर्मनी सरकार ने इस ऑर्गेनाइजेशन को बैन किया है। क्यों बैन किया है? क्योंकि इसकी कुछ ऐसी हरकत थी जिसके कारण इसको बैन करना पड़ गया। क्या हरकत थी इसकी? तो ये डेमोक्रेसी खत्म करना चाह रही थी जर्मनी के अंदर, राइट, कि किसी भी प्रकार का लोकतंत्र जो है वो जर्मनी में ना हो, तो उसको ये खत्म करना चाह रही थी। साथ ही साथ रेसिज्म को, नस्लवाद को ये फैला रही थी, एंटी सेमिटिज्म की अप्रोच इसकी देखने को मिलती थी। अब क्वेश्चन ये भी बन सकता है एंटी सेमिटिज्म क्या होता है? तो जो यहूदी लोग होते हैं ना, यहूदी यानी कि जूइश, जो जूइश पीपल होते हैं या यहूदी लोग जो होते हैं, यहूदी कम्युनिटी होती है, उसके अगेंस्ट ये जो है वो ऑपरेट कर, कर रही है ऑर्गेनाइजेशन, यानी कि उनके अगेंस्ट है, उन कम्युनिटी के अगेंस्ट है। तो कम्युनिटी के अगेंस्ट होना यानी कि रेसिज्म को प्रमोट करना, उसका प्रचार करना, तो ये वाली चीज इसकी हम लोग को देखने को मिलती है। और साथ ही साथ एडोल्फ हिटलर को ये फॉलो करते हैं, नाजी लीडर एडोल्फ हिटलर। और इतना ही नहीं, ये चाहते हैं कि दोबारा से नाजी स्टेट जर्मनी में री एस्टैब्लिश हो जाए।
और अभी जर्मनी की पुलिस ने यहाँ के यानी कि इनके कुछ मेंबर्स को, इस Wolf Brigade 44 ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर्स को जब पकड़ा, तब उनके पास से काफी सारे सिंबल जो है वो नाजी के पाए गए। तो अभी जर्मन सरकार ने इस पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन को बैन कर दिया है, इनके सिंबल्स को बैन कर दिया है। इसमें एक और चीज आपको पता होनी चाहिए, इनका एक नंबर 44 भी है, यानी कि इसमें जो 44 नंबर हम लोग को देखने को मिलता है ना, तो ये नंबर 44 सिंबल बताता है कि डायरल वेंगर को, ये डायरल वेंगर कौन है, तो इसके बारे में मैं आपको बता दूं कि 1940s के समय पर बेलारूस के अंदर एक ये व्यक्ति थे ऑस्कर डर्ल वेंगर, राइट। तो मेरे ख्याल से शायद मैं इनका नाम थोड़ा गलत प्रोनाउंस कर रहा हूं, तो उसके लिए माफी चाहूंगा, बाकी आप ये स्पेलिंग थोड़ी सी देख लीजिए। तो ये जो व्यक्ति थे, इन्होंने ऑर्डर किया था कि जो सिविलियंस है, यानी कि जो लोग बाग हैं, जो सिटीजन है, जनता है, उनको मार दिया जाए, राइट। तो मैस्कियर ऑर्डर किया था, यानी कि उनको मार दिया जाए, सभी लोगों को, सभी सिटीजन्स को जो है वो मार दिया जाए, यानी कि ओपन फायर कर दिया जाए और सभी सिटीजन्स को मार दिया जाए। तो ऐसा ऑर्डर जो है वो इनके द्वारा पास किया गया था। तो ये आरोप जो है वो इनके ऊपर लगा था और इसी व्यक्ति जो जो है उसको 44 नंबर से एसोसिएट किया जाता है, राइट। तो ये सब सिंबल्स भी जो है वो इनके पास पाए गए थे, इस ऑर्गेनाइजेशन के पास पाए गए थे। तो काफी इस ऑर्गेनाइजेशन की जो एक्टिविटी थी वो जर्मनी के अंदर न्यूसेंस क्रिएट करने वाली एक्टिविटी थी, तो इसीलिए इस ऑर्गेनाइजेशन को जर्मनी ने बैन कर दिया। तो ये कुछ बेसिक फैक्ट्स हैं Wolf Brigade 44 से रिलेटेड, आप थोड़ा सा ध्यान में रखना। और जो चीज मैंने आपको बताई है सिर्फ उतनी ही चीज ध्यान में रखनी है, उससे बाहर का आपसे और कुछ नहीं पूछा जाएगा। अंडरस्टैंडिंग द पॉइंट. अब आगे की बात करते हैं। देखिए कौन सी सिटी है जहां पर child friendly police station establish हुआ है, तो ये सिटी है पुणे। पुणे याद रखना आपको, पुणे के अंदर Child Friendly Police Station जो है वो अभी रिसेंटली स्टैब्लिश हुआ है। सिंपल सी चीज बस आप लोग को ध्यान में रखनी है। और national commissioner for protection of child rights, इनके द्वारा गाइडलाइंस जो है वो प्रोवाइड की गई थी कि Child Friendly Police Station की, तो उसको गाइडलाइंस को फॉलो करते हुए ये एस्टैब्लिश किया गया। तो ये वाली चीज आप लोग को थोड़ी सी पता होनी चाहिए इसके बारे में। अब गाइस बात हो रही है Ethereum 2.0 के बारे में। तो देखिए जैसे ही आप पढ़ो Ethereum 2.0 को, आपके दिमाग में आना चाहिए कि ये एक क्रिप्टो करेंसी है, राइट। तो एक क्रिप्टो करेंसी प्लेटफॉर्म ये हम लोग को देखने को मिलता है। क्रिप्टो करेंसी यानी कि बिटकॉइन जो हम लोग को देखने को मिलती है वो भी एक क्रिप्टो करेंसी है। ऐसी काफी सारी क्रिप्टो करेंसी है। बिटकॉइन का एक मार्केट काफी बड़ा है, राइट, काफी लार्जेस्ट क्रिप्टो करेंसी मार्केट हम लोग को देखने को मिलती है बिटकॉइन। और बिटकॉइन के बाद जो सबसे बड़ा जिसका मार्केट है क्रिप्टो करेंसी का वो है इथीरियम, राइट। तो ये चीज आप लोग को थोड़ी सी पता होनी चाहिए। और आपको एक जनरल आइडिया तो हो गई कि बिटकॉइन का उपयोग ज्यादातर हम लोग को गलत एक्टिविटीज में देखने को मिलता है, जैसे कि टेररिस्ट वगैरह लोग भी क्रिप्टो करेंसी का उपयोग करते हैं, या फिर जो हैकर्स होते हैं, कई बार आपने देखा होगा कि कभी एक बड़ी बड़ी हैकिंग जो हुई होती है तो उसमें जो हैकर होते हैं वो क्रिप्टो करेंसी के थ्रू पैसा जो है वो डिमांड करते हैं, क्योंकि क्रिप्टो करेंसी के ट्रांजेक्शन को ट्रैक करना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है, ट्रैक ही नहीं किया जा सकता, हाईली इंक्रिप्टेड ये पूरी चीज होती है, राइट। पूरा ट्रांजेक्शन डिटेल्स वगैरह जो होती है तो उसमें पता नहीं लगाया जा सकता कि ये ट्रांजेक्शन जो है वो किसने किया है और किसके पास ये ट्रांजेक्शन गया। तो इसलिए जो हैकर्स वगैरह होते हैं और टेररिस्ट होगा या फिर जो भी गलत काम कर रहे होते हैं कुछ लोग, तो वो क्रिप्टो करेंसी के थ्रू जो है वो पैसा एक्सेप्ट करते हैं, राइट। तो ये जो है वो क्रिप्टो करेंसी है बिटकॉइन, तो बिटकॉइन के बाद दूसरे नंबर की जो क्रिप्टो करेंसी है वो है एथीरियम, राइट। और उसी का 2.0 वर्जन अभी रिसेंटली सामने आया है, तो इसलिए ये टॉपिक news में था। और इथीरियम को पहली बार प्रपोज किया गया था 2013 में Russian Canadian crypto currency researcher और प्रोग्रामर वितालिक बुट्रिन के द्वारा। तो ये चीज आप लोग को थोड़ी सी पता होनी चाहिए इसके बारे में, सिंपल सा फैक्ट है। और एक और चीज याद रखना, इंडिया के अंदर क्रिप्टो करेंसी नहीं यूज की जा सकती है, यानी कि आप क्रिप्टो करेंसी के थ्रू ट्रांजेक्शन इंडिया के अंदर नहीं कर सकते। अगर आपको कुछ परचेज करना है तो आप क्रिप्टो करेंसी का इस्तेमाल इंडिया में नहीं कर सकते, क्योंकि इंडिया में क्रिप्टो करेंसी को लीगल टेंडर नहीं करार किया जाता। अब लीगल टेंडर का मतलब क्या होता है ये भी समझ लो। तो लीगल टेंडर का मतलब है जैसे कि आपकी जेब में जो रुपए रखे हुए हैं, पैसे रखे हुए हैं, वो लीगल टेंडर है। जैसे कि अभी पांच सौ और हजार के नोट जो बंद हुए थे, अगर हम लोग स्पेशली स्पेशली हजार की बात करें तो हजार का नोट जो है वो अब लीगल टेंडर इंडिया में नहीं है। आप पुराने पांच सौ और हजार के नोट का उपयोग नहीं कर सकते हो, राइट। तो वो क्या है, वो लीगल टेंडर अब नहीं है। तो लीगल टेंडर का मतलब ये होता है कि जिसके थ्रू आप ट्रांजेक्शन वगैरह कर सकते हो और जो लीगल है ट्रांजेक्शन करना। तो इंडिया के अंदर क्रिप्टो करेंसी लीगल टेंडर के तौर पर नहीं देखने को मिलती है। अंडरस्टैंडिंग द पॉइंट? तो ये चीज है। अब यहां पर बात हो रही है 100 Octane Petrol की। तो देखिए गाइस, इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन ने रिसेंटली लॉन्च किया है पहला 100 Octane Petrol, और पहली बार 100 ऑक्टेन फ्यूल जो है वो हमारी कंट्री में लॉन्च हुआ है। और इसको किसके द्वारा मैन्युफैक्चर किया गया है, तो इसको Indian Oil Corporation Mathura refinery के द्वारा मैन्युफैक्चर किया गया है, जो कि उत्तर प्रदेश में हम लोग को देखने को मिलती है, राइट। और इस 100 Octane Petrol की परफॉर्मेंस जो है वो काफी ज्यादा अच्छी है और सिर्फ मात्र छह ही कंट्रीज के अंदर पूरे दुनिया भर में ये 100 Octane Petrol हम लोग को देखने को मिलता है। ये छह कंट्रीज कौन सी कौन सी है? Germany, United States, Greece, Malaysia, Indonesia, Israel और अब इंडिया। यहां पर हम लोग को 100 Octane Petrol भी अब देखने को मिलेगा। जैसे कि अलग-अलग जो पेट्रोल की क्वालिटी होती है, जैसे जब आप पेट्रोल पंप पे जाएंगे तो आप देखिएगा, जैसे कि और इवन गाड़ियों में भी, जैसे कि अगर जो सुपर बाइक्स होती है ना, सुपर कार वगैरह जो हम लोग को देखने को मिलती है, लग्जरी गाड़ियां वगैरह, तो उसमें जो है वो अच्छा पेट्रोल जो है वो डलता है, रिफाइंड पेट्रोल जो, जो है वो डलता है। तो वैसे ही ये एक पेट्रोल हम लोग को देखने को मिल रहा है। और 100 Octane Petrol जो है वो यूजुअली लग्जरी व्हीकल्स में, जैसे मैंने भी आपको बताया, उसी में ही यूज में लाया जाता है, राइट। तो ये चीज है, तो इसके बारे में आप लोग को एक जानकारी होनी चाहिए। अब यहां पर बात हो रही है Uttar Pradesh power distribution network rehabilitation project के बारे में। सबसे पहली चीज तो ध्यान में रखना, इस प्रोजेक्ट की फंडिंग की जा रही है एशियन डेवलपमेंट बैंक के द्वारा, फर्स्ट पॉइंट। सेकंड पॉइंट, ये जो प्रोजेक्ट है इसका मकसद क्या है? इसका मकसद यह है कि उत्तर प्रदेश के अंदर इलेक्ट्रिसिटी का जो सप्लाई है, यानी कि इलेक्ट्रिक सप्लाई उत्तर प्रदेश के अंदर ये घर घर में लोगों को इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई प्रॉपर तरीके से मिल सके, क्वालिटी और रिलायबिलिटी इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई में हो, तो उस चीज को इंप्रूव करने के लिए ये प्रोजेक्ट जो है वो लाया गया है। क्योंकि नाम से में आ रहा है power distribution network rehabilitation project, तो एक बेहतर इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई के लिए ये प्रोजेक्ट है। प्रोजेक्ट के अंदर इन्वॉल्व किया जा रहा है कि पैंसठ हजार किलोमीटर का rural low voltage distribution line, यानी कि गांव क्षेत्र की जो लो वोल्टेज डिस्ट्रीब्यूशन लाइन जो है उसको कन्वर्ट किया जाएगा बेर कंडक्टर से एरियल बंडल कंडक्टर्स में, यानी कि एक बेहतर जो है वो इलेक्ट्रिक सप्लाई हो सके, तो उसके लिए यहाँ पर ट्रांसमिशन लाइन जो है वो थोड़ी चेंज की जा रही है पैंसठ हजार किलोमीटर की। तो देखिए एक काफी बड़ा प्रोजेक्ट है ये उत्तर प्रदेश के अंदर, तो याद रखिएगा उत्तर प्रदेश civil services की जो लोग तैयारी कर रहे हैं या यूपी के एग्जाम देते हैं तो इस प्रकार के क्वेश्चन जो है वो आने की संभावना ज्यादा होती है। देखो आप जिस भी स्टेट से बिलोंग कर रहे हो तो यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान में रखा करो। जैसे कि अभी अपन ने इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन की बात करी, इसकी मथुरा रिफाइनरी कहां पर है, उत्तर प्रदेश के अंदर। तो ऐसी चीज आप लोग को थोड़ी सी पता होनी चाहिए और इसी ने ही लॉन्च किया है हंड्रेड Octane Petrol. तो आप जिस स्टेट से बिलोंग कर रहे हो और आप जिस स्टेट का एग्जाम देते हो तो यहाँ पर वो भी चीज ध्यान में रखना कि जो भी टॉपिक मैं आपको जिस भी स्टेट का बताता हूं तो आपका अगर वो स्टेट है तो उसको अलग से रिकॉर्ड करके रखो। और वैसे तो आपको पढ़ना ही पढ़ना है क्योंकि ये पूरी चीजें ही जो है वो एग्जाम में आ सकती हैं, पूछी जा सकती हैं, राइट। अब बताया जा रहा है कि कर्नाटका के अंदर लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम अभी रिसेंटली लॉन्च हुआ है। ये लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम कैसे बेनिफिशियल होगा कर्नाटका के अंदर, तो देखो वहां पर जैसे कि कॉलेजेस वगैरह में, सरकारी कॉलेज जो है वहां पर ये इंप्लीमेंट किया जाएगा और वहां पर जो बच्चे हैं उनको PPT, videos, quizzes, assignment, e study material, ये सब चीजें जो है वो यूनिवर्सिटी का सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग डेवलप करके प्रोवाइड की जाएगी। तो एक बेटर क्वालिटी ई कंटेंट जो है वो भी मल्टीलिंगुअल लैंग्वेज में, यानी कि अलग-अलग लैंग्वेजेस में जो है वो प्रोवाइड किया जाएगा। तो ये चीज है, इसके लिए ये लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम हम लोग को देखने को मिल रहा है। याद रखिएगा कर्नाटका में ये लॉन्च हुआ है। अब गाइस बताया जा रहा है कि बांग्लादेश ने अभी रिसेंटली अनाउंस किया है कि वो फ्री में कोरोना वायरस की वैक्सीन प्रोवाइड कराएगी। काफी इंपॉर्टेंट चीज है, ध्यान रखिएगा। बांग्लादेश ने ये वाला अनाउंसमेंट किया है। और आपको बताना है अमेरिका, बांग्लादेश, जर्म-, जर्मनी, ये जर्मनी की स्पेलिंग थोड़ी सी गलत लिख दी गई है यहाँ पे, और यूके, यूनाइटेड किंगडम। तो इन इस पर्टिकुलर यानी कि जो कंट्रीज लिखी हुई है इसकी आपको कैपिटल बतानी है, आपको करेंसी बतानी है, इस कंट्री के जो प्रेसिडेंट है उनका नाम आपको नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर बताना है अभी के अभी। अभी गाइस रिसेंटली लोकसभा के जनरल सेक्रेटरी को अपॉइंट किया गया है और वो कौन है, तो उत्पल कुमार सिंह। उत्पल कुमार सिंह जी जो है वो नए जनरल सेक्रेटरी लोकसभा के हम लोग को देखने को मिल रहे हैं जिनको अपॉइंट किया गया है। और शक्तिकांत दास जी जो है वो कौन है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर हैं। और जगदीप धनखड़ जी की अगर हम लोग बात करें तो वेस्ट बंगाल के ये गवर्नर हम लोग को देखने को मिलते हैं। C thirty two L H two propellant tank, ये सबसे बड़ा क्रायोजेनिक Propellant Tank है जिसको किसने डेवलप किया है, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने। ये अभी रिसेंटली इसरो को डिलीवर किया गया है, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन को डिलीवर किया गया है। ये क्रायोजेनिक टैंक को डेवलप करने के पीछे, डिजाइन करने के पीछे मकसद क्या है, तो हमारी इसरो की जीएसएलवी एम के थ्री जो है जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, M K mark three, M K three, तो जो, जो कि अभी एट प्रेजेंट 4 टन ही सिर्फ अपने साथ, अ, वेट जो है वो कैरी करके ले जा सकती थी, बट अब ये 4 टन से 6 टन तक वेट जो है वो अपने साथ कैरी करके ले जा सकती है। इसका मतलब यह है कि अब हम बड़ी-बड़ी सैटेलाइट्स भी, यानी कि हैवी सैटेलाइट्स भी जो है वो लॉन्च कर सकते हैं। तो सिंपल सी चीज बस ये ध्यान में रखना कि क्रायोजेनिक, अ, जो टेक्नोलॉजी होती है वो किस लिए उपयोग में ली जाती है, तो रॉकेट्स, रॉकेट्स जो है वो स्पेस में पहुंच जाए अपने साथ सामान लेकर, हैवी सामान लेकर, तो उसके लिए ये हेल्पफुल होती है, यानी कि एक पुश देती है कि वो स्पेस में चले आए। तो रॉ-, रॉकेट को ऊपर की तरफ पुश करने के लिए, स्पेस में पुश करने के लिए ये टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाता है, क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी। और इसी का ही सबसे बड़ा टैंक अभी एच ए एल के द्वारा डेवलप किया गया है, याद रखना है आपको। और अगर आपको इंटरेस्ट है क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी कैसे काम करती है, तो मैंने 15 December के जो लेक्चर्स मैं आपको प्रोवाइड कराता हूं, जो स्पेशली civil services के लिए होता है, जो सुबह 4:30 बजे आपको मिलता है लेक्चर, क्योंकि इस चैनल पे आपसे 2 लेक्चर आपको मिलते हैं, एक तो वनडे एग्जाम के लिए अलग लेक्चर होता है और स्पेशली UPSC और स्टेट civil services के लिए डिटेल जो लेक्चर मैं आपको प्रोवाइड कराता हूं प्रीलिम्स और मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से, तो उस लेक्चर के, अ, 15 तारीख के आप वीडियो देखिएगा, 15 December का, यानी कि आज ही, अ, जब ये लेक्चर आपको मिल रहा है, ये वाला सेकेंड December का जो ये लेक्चर मैं आपको प्रोवाइड करा रहा हूं, तो आज ही के दिन ही मैंने क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी के बारे में भी डिस्कस किया हुआ था, आप जरूर जाकर उसको देखिएगा। और ये basically heavier communication satellite space में हम लोग भेज सकें तो उसमें मदद करेगी ये टेक्नोलॉजी, राइट, क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी। और ये Propellant Tank काफी बड़ा, सबसे बड़ा ये अभी तक का क्रायोजेनिक Propellant Tank है जिसको एच ए एल ने डेवलप किया है। तो ये बस बेसिक फैक्ट है जिसके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए, जानकारी होनी चाहिए। तो ये था अपना आज का लास्ट टॉपिक। एंड गाइस, मैंने जो भी आपको टॉपिक्स अभी एक्सप्लेन किए हैं, अगर आपको अच्छे से क्लियर हो गए हैं तो लाइक का बटन हिट किए बगैर मत जाइएगा। गाइस, शेयर जरूर कर दीजिए चैनल को, लेक्चर को, क्योंकि आप जब सपोर्ट करेंगे तभी ये अपना चैनल जो है वो कंटिन्यू चलता रहेगा, राइट। तो चलो अब अपन नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए bye bye, take care, have a great day ahead, tata.